Lovies, how are you all? कैसी है मेरी लवीज आर्मी? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Happy Dussehra to every one of you. सभी लोगों को विजयदशमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। चेक करते हैं कि आज यूनिवर्स आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, क्या मैसेज आ रहा है आप लोगों के लिए। आज बहुत ही प्यारे कार्ड्स मैं ओपन करने वाली हूँ मेरे व्यूअर्स के लिए। साथ ही साथ फुल मून आने वाला है, शरद पूर्णिमा आने वाली है, रेमेडी ऑलरेडी पोस्ट कर दी है, चेक कर लीजिएगा। बढ़ते हैं रीडिंग्स की तरफ और देखते हैं कि इस वक्त आप लोगों के लिए क्या एक गाइडेंस आ रहा है। डिवाइन गाइड करें और बताएं कि मेरे व्यूअर्स के लिए क्या गाइडेंस है, क्या मैसेज है। ध्यान रखिएगा, रीडिंग्स जनरल है, हो सकता है आपको रेजोनेट करे, हो सकता है कि आपको रेजोनेट ना करे। पॉजिटिव होकर रीडिंग्स पर फोकस करिए और चेक करते हैं कि इस वक्त आप लोगों के लिए क्या एक गाइडेंस आ रहा है। ओके, परफेक्ट। कार्ड्स को सही तरीके से हम स्प्रेड करेंगे। थोड़ा मैं Stop caring about what they think, be authentic, say goodbye to your past, stop looking outside yourself for the answer. And bottom deck हमारे पास आया हुआ है, that is a little bit of faith. Stop pushing against what is aligned with it and move on. I hope आपको सारे कार्ड्स क्लियरली दिखाई दे रहे हैं। मैं एक बार अच्छे से आप लोग को कार्ड्स शो कर देती हूँ ताकि आप लोगों को क्लियरली कार्ड्स दिखें। जो मैसेज हमारे पास आए हुए हैं वो आप ही के सामने हैं। परफेक्ट। I hope आपको सारे कार्ड्स दिखाई दे रहे हैं। देखिए, सबसे पहला मैसेज जो इस वक्त यूनिवर्स आपको बताना चाहते हैं, बोलना चाहते हैं, that is, लोग क्या सोच रहे हैं उस बारे में मत सोचो, लोग क्या चाह रहे हैं उसके बारे में मत सोचो। आपके लिए जो गोल होना चाहिए वो आप सेल्फ के बारे में सोचो, सेल्फ को लेकर सोचो, सेल्फ को लेकर प्रायोरिटी दो, सेल्फ को समझो। कौन क्या बोल रहा है हमें उस पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, रादर हमें अपने सेल्फ पर वर्क ऑन करने की ज़रूरत है। आप में से बहुत सारे लोग ऐसा क्यों लग रहा है कि दूसरों की बातों में ज़्यादा आ रहे हैं, दूसरों के कहने पर ज़्यादा चल रहे हैं, दूसरों की बातों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं और ख़ुद को बहुत ज़्यादा डाउट कर रहे हैं। मुझे ऐसा भी लग रहा है कार्ड्स को देखते हुए, that is, अगर थोड़ा सा फेथ, थोड़ा सा भरोसा आपके अंदर बढ़ेगा ना, तो no matter how negative your situation is, वो भी आपकी अपने आप हील हो जाएगी।
थोड़ा भरोसा, थोड़ा बिलीफ सिस्टम अगर आपने अपने अंदर बढ़ाया तो ऑटोमेटिकली चीज़ों का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स, बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। करंट सिचुएशन ऐसी दिखाई दे रही है कि आप में से बहुत सारे लोग या तो दूसरे लोगों की बातों को ज़्यादा मान रहे हो, दूसरे लोगों के कहने पर ज़्यादा चल रहे हो, दूसरों के बातों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हो, जिसकी वजह से परेशान हो रहे हो, या तो पास्ट का बैगेज इतना ज़्यादा है, पास्ट ट्रॉमा मन में इतना ज़्यादा भर गया है कि हम अपने सेल्फ पर ध्यान नहीं दे रहे हैं और हम करंट प्रेजेंट सिचुएशन को इग्नोर कर रहे हैं। सो अकॉर्डिंग टू मी जो मैसेज मेरे व्यूअर्स के लिए यहाँ पर आया हुआ है वो बिल्कुल सॉर्टेड, बिल्कुल क्लियर आया हुआ है। That is, भरोसा रखो, बिलीफ सिस्टम स्ट्रॉन्ग रखो। अगर आपका बिलीफ सिस्टम स्ट्रांग रहेगा, धीरे धीरे करके आपकी हर एक सिचुएशन आपके फेवर में आएगी, आपकी हर एक you know problem जो चल रही है सॉल्यूशंस आपको मिलना, चीज़ों की तरफ दिखना स्टार्ट होने लग जाएंगे। बट सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो यहाँ मुझे हाईलाइट हो रही है वो ये हो रही है, that is be authentic. किसी को ना ज़्यादा कन्विंस करने की कोशिश करो, ना किसी को ज़्यादा समझाने की कोशिश करो, ना किसी को you know ज़्यादा, अ, you know बताने की कोशिश करो। जितनी कोशिश कर सकते हो अभी अपने एंड से सिर्फ खुद पर ध्यान दो। जितना आप सेल्फ पर ध्यान दोगे, जितना आप सेल्फ पर फोकस करोगे, जितना आप सेल्फ को समझोगे, उतनी जल्दी आपको चीज़ों के प्रति बेटरमेंट दिखना स्टार्ट होने लग जाएगा। सो आज सबसे पहला मैसेज डिवाइन आपको ये देना चाहते हैं, अपने पास्ट को करो बाय बाय, अब जो आने वाला है उस पर ध्यान दो, उनसे ही आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, बहुत अच्छे चेंजेस दिखेंगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे ये भी समझ में आ रहा है, that is हर तरफ भागो मत, सबके पीछे मत भागो, सबके पीछे रश मत करो, सबके, सबको खुश करने में मत लगो, अपने आप पर ध्यान दो, अपने आप पर फोकस करो। जितना सेल्फ पर ध्यान दोगे, जितना सेल्फ पर फोकस करोगे, जितना सेल्फ को इंपॉर्टेंस दोगे, ऑटोमेटिकली हर चीज़ आपके फेवर में आएगी। सो, आज डिवाइन का क्लियर मैसेज है, दूसरों की बातों को इंपॉर्टेंस देना बंद करिए, अपने आप पर ध्यान दीजिए, अपने सेल्फ पर वर्क ऑन करिए। जितना अपने सेल्फ पर वर्क ऑन करोगे, no matter how negative your situation is, धीरे धीरे वो प्रॉब्लम भी आपकी रिजॉल्व होगी एंड जितने कॉम्प्लिकेशंस अभी करंटली चल रहे हैं आपकी ज़िंदगी में, आपकी लाइफ में, वो भी ऑटोमेटिकली ठीक होने लग जाएगी। चलिए बढ़ते हैं अगली रीडिंग्स की तरफ और चेक करते हैं इस वक्त आपके पर्सन, आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, उनके मन में आपको लेकर क्या FEELINGS चल रही हैं, उनके माइंड में आपको लेकर कौन सी एक बात चल रही है। तीन बार अपने पार्टनर का नाम लीजिए, वो आपके क्रश हो सकते हैं, आपके लवर, आपके हस्बैंड, आपके wife, it can be anyone, you know, वो कोई भी पर्सन हो सकते हैं। चेक करते हैं कि इस वक्त आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। तीन बार अपने पार्टनर का नाम लीजिए, तीन बार अपने पार्टनर का नाम लीजिए और चेक करते हैं कि वो इस वक्त आपके लिए क्या सोच रहे हैं। अगर कोई रेमेडी करना चाहते हो, किसी चीज़ को अच्छा बनाना चाहते हो, किसी चीज़ को अच्छा करना चाहते हो, तो सारी रेमेडीज़ आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर इजीली मिल जाएंगी, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। पहला कार्ड आया है justice, second is two of wands, we have strength, we have king of swords. Okay, I hope cards clearly दिखाई दे रहे हैं। Next we have eight of wands, क्या बात है, एट ऑफ वॉन्ड्स का भी कार्ड आया हुआ है। एंड बॉटम डेक हमारे पास आया है the fool. Okay, I hope आपको सारे कार्ड्स क्लियरली दिखाई दे रहे हैं। अब एक एक करके हम समझेंगे कार्ड्स का मीनिंग क्या आया है मेरे व्यूअर्स के लिए। ओके, सो आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि दी कैसा लग रहा है, बहुत मैसेजेस आते हैं इंस्टाग्राम पर, बढ़िया चल रहा है, अच्छा चल रहा है, लेकिन थोड़ी मेहनत अब बढ़ गई है <laughs> पर अच्छा लग रहा है। You know, Mata Rani की कृपा से इट्स गोइंग ग्रेट एंड आप लोगों की ब्लेसिंग से everything is going good. So thank you so much everyone. And Navratri इतने दिल से सेलिब्रेट करी है इस बार, बहुत दिल से एंजॉय करा है। You know, इतनी सारी झांकियाँ देखी हैं मैंने, ब्रॉडकास्ट चैनल पर सब कुछ पोस्ट करा था, अगर आप लोग ने नहीं देखा है तो आप इंस्टाग्राम पर मेरा ब्रॉडकास्ट चैनल चेक कर सकते हैं जहां मैंने सारी चीज़ें पोस्ट करी हैं। Now back to the reading. मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप में से बहुत सारे लोग रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा सैक्रिफाइस कर रहे हो। एक ऐसा फेज़ दिखाई दे रहा है जहाँ पर सैक्रिफाइस बहुत ज़्यादा चल रहा है और स्ट्रगल ज़्यादा चल रहा है, चैलेंजेस ज़्यादा चल रहे हैं। हम सोच कुछ रहे हैं लेकिन हो कुछ रहा है, हम डिज़ायर कुछ कर रहे हैं लेकिन हमें उसका नतीजा कुछ और मिल रहा है। मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि चैलेंजेस बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं, हर्डल्स बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं और इन हर्डल्स की वजह से ऐसा लग रहा है कि आपने अपने आप को इतना कॉन्फिडेंट बनाकर रखा है, आपने खुद को इतना स्ट्रॉन्ग बनाकर रखा हुआ है that I must say. Strength का कार्ड बता रहा है कि आप और आपके पार्टनर रिलेशनशिप की सिचुएशन को बहुत ही बहुत ही गहराई से या बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ you know डील कर रहे हो। हो सकता है कुछ चीज़ों में पार्टनर का बिहेवियर रिजिड बन रहा हो। रिजिड मतलब हम कुछ चाह रहे हैं वो कुछ चाह रहे हैं, हम कुछ बोल रहे हैं वो समझ कुछ और रहे हैं, वो उनका ईगो ख़त्म नहीं हो रहा है जिसकी वजह से वो चीज़ों को अंडरस्टैंड नहीं कर रहे हैं। मतलब कुछ ऐसी सिचुएशंस मुझे दिख रही हैं जो मे बी आपको प्रॉब्लम कर रही होगी, जो मे बी आपके लिए दिक्कत कर रही होगी, लेकिन जिस पर्सन को आप डील कर रहे हैं कहीं ना कहीं ये पर्सन भी आपके साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं और ये पर्सन इस बारे में सोच रहे हैं।
मुझे लग रहा है कि अगर ये पिछले कुछ समय में थोड़ा नेगेटिव बिहेव कर रहे थे या इनका बिहेवियर आपको पसंद नहीं आ रहा था या इनका you know इनका बिहेवियर आपको अच्छा नहीं लग रहा था, बट कार्ड्स को देखकर मुझे ऐसा लग रहा है कि समवेयर आई कैन सी कि कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में ये पर्सन एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। रिलेशनशिप में ये पर्सन एक नए मौके को you know एक नए मौके के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में होंगे या आप लोग के बीच में बातचीत नहीं हो रही होगी या आप लोग के बीच में ज़ीरो कॉन्टैक्ट चल रहा होगा, नो कम्युनिकेशन चल रहा होगा, बट मुझे ऐसा लगता है कि समवेयर अभी या तो आप दोनों इतना प्रॉपरली एक दूसरे को कन्फेस नहीं कर पा रहे हो, चीज़ें एक दूसरे को इतना प्रॉपरली शेयर नहीं कर पा रहे हो, लेकिन फिर भी मुझे लग रहा है कि दोनों इस रिलेशनशिप में अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं। कभी कभार पार्टनर डगमगा जाते हैं, कभी कभार पार्टनर का बिहेवियर बहुत गंदा हो जाता है, कभी कभार पार्टनर बहुत बुरी तरीके से चीज़ों को डील करते हैं और उस समय आप एक ऐसे सिचुएशन में आ जाते हो कि आपको भी गुस्सा आ जाता है कि मैं ही सेक्रीफाइस कर रही हूँ, मैं ही सेक्रीफाइस कर रहा हूँ, मैं ही परेशान हो रहा हूँ, मैं ही ये कर रहा हूँ। लेकिन मुझे लग रहा है कि थोड़ी सिचुएशन रिस्की होगी, बट इस रिश्ते में एक अच्छी बिगनिंग मुझे दिखाई दे रही है। इस रिश्ते में मुझे एक बिगनिंग दिखाई दे रही है कि चीज़ें अच्छी बन सकती है। मैं ये नहीं बोलूँगी कि ये रिश्ता एंड हो गया है, इसका रीज़न मैं बोलूँगी कि आने वाले टाइम में बहुत अनएक्सपेक्टेड मिराकल्स देखोगे अपने रिलेशनशिप के अंदर, अनएक्सपेक्टेड पॉजिटिव चेंजेस देखोगे अपने रिश्ते के अंदर। और ये ऐसे चेंजेस हैं माय डियर जिसका आप बहुत समय से वेट कर रहे हो, ये ऐसे बदलाव हैं जिनका आप बहुत समय से इंतज़ार कर रहे हो, ये ऐसे चेंजेस हैं जिनकी वजह से you know आप you know wait कर रहे थे कि कब ये बदलाव आएंगे। क्योंकि मुझे ना एक एक रोमांटिक कनेक्शन दिख रहा है, एक रोमांटिक कनेक्शन आगे बढ़ना चाह रहा है, वो सैक्रिफाइस का फेस ख़त्म हो रहा है, एक अच्छी बिगनिंग दिखाई दे रही है। मैंने बोला ना कि पार्टनर मे बी इतना प्रॉपरली एक्सप्रेस नहीं करे, लेकिन डीप डाउन उनके मन में फीलिंग्स हैं, क्योंकि आज जिस फेज़ में आप दोनों हो, आप भी बहुत हिम्मत के साथ चीज़ों को डील कर रहे हो, आपके पार्टनर भी बहुत हिम्मत के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। So I will not at all say कि बिल्कुल एंड है, ख़त्म है, अच्छा नहीं बन सकता रिश्ता, बेटर नहीं बन सकता रिलेशनशिप, बिल्कुल ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा नहीं है, बिल्कुल अच्छा बन सकता है, बट येस ये चीज़ें धीरे धीरे होगी। कुछ लोग मे बी कुछ जल्दी बदलाव देख सकते हैं क्योंकि अनएक्सपेक्टेड मिराकल का कार्ड आया है। अगर आप पॉजिटिव मैनिफेस्टेशंस कर रहे हो या पॉजिटिव होकर मैनिफेस्टेशंस कर रहे हो, देन मे बी पॉसिबल आपको बदलाव जल्दी दिख जाए। एंड फॉर दोज जो वेट कर रहे हैं कॉल का, मैसेज का, कम्युनिकेशन का, आप लोगों के लिए बोलूँगी भाई अभी भी समय है, वेट करना बंद कर दो और अच्छी तरीके से पॉजिटिव रहो।
सॉरी मैंने पानी पी लिया था। कार्ड्स को देखकर मैं क्लियरली बोल सकती हूँ कि आने वाले समय में ऐसे बहुत सारे अनएक्सपेक्टेड चेंजेस आप अपने रिश्ते में देखोगे। आने वाले टाइम में अनएक्सपेक्टेड बदलाव आपको खुश करने वाले हैं, क्योंकि ये चेंजेस ऐसे हैं जिसका आप बहुत समय से इंतज़ार कर रहे थे। जितना आप इस रिश्ते में सैक्रिफाइस कर रहे थे, जितना हिम्मत के साथ आप चीज़ों को डील कर रहे थे, हो सकता है कुछ चीज़ में थोड़ा पार्टनर रिजिड बिहेव करेंगे या थोड़ा you know compatibility नहीं बनाएंगे या समय लेंगे, लेकिन you can experience a positive change, you can experience a positive miracle in this connection. So in my opinion go with the flow, चलो ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस भी मत बनाओ, सब कुछ नॉर्मली आगे बढ़ने दो, नेचुरली चीज़ें होने दो, तो आपको और अच्छे बदलाव दिखेंगे। और आज जो आप लोगों के लिए मैसेज ऑफ द डे आया है इसको बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इस वक्त एंजल्स आपको ये मैसेज पहुंचाना चाहती हैं। सो यस, आज की रीडिंग्स के लिए इतना ही। बहुत जल्दी मिलते हैं न्यू रीडिंग्स के साथ, न्यू वीडियोज़ के साथ। रीडिंग्स को क्लेम कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब फॉलो करना ना भूलें। शरद पूर्णिमा आ रही है, क्या करना है शरद पूर्णिमा पे, कौन सा मंत्रा का जाप करना है, ऑलरेडी यूट्यूब चैनल पर पोस्टेड है, आप लोग ज़रूर चेक कर लीजिएगा। राधे राधे।